नमस्कार मैं हूँ मैं यूरी स्रवास्ताव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी वक्त हो गया है उत्तप्रदेश की बड़ी खबरों का उत्तप्रदेश के मूखमंत्री योगी आधितनात आज 46 नवरात्री के शुवसर पर बलरामपुर के देवी पाटन मंदिर पहुचे जहाँ उन्होंने देवी पाटन मंदिर में पूजा अर्चना की इसके बाद उन्होंने गायों को चारा भी खिलाया वही मंदिर में फूज पूज आर्चना करने के बाद योगी आदितनात वापस लखनाओं के लिए रवाना हो गया है। पूज आर्चना करते हैं। इसके चलते मंदिरों में काफी भीड देखने को मिल रही है। हम आपको नवरात्री की ये तस्वीरे दिखा रहे हैं जिसमें आप साफ तोर पर देख सकते हैं। हारी संख्या में भक्त पहुचे हैं। माता को बेहदी खूबसूरत तरीके से सज़ाया गया है। उनका सिंगार किया गया है। बता दे नवरात्र आज से सुरू हुआ है। जो 30 मार्च तक चलेगा। इसी को लेकर आज मंदिरों में काफी भीड देखने को मिल रही है। माधुर्गा के दर्सन के लिए काफी भीड लगी हुई है। ये तीन तस्वीरों में आप देख सकते हैं। प्रियागराज में बड़े ही धूम धाम से नवरात्री का पर्व मनाया जा रहा है। दूसरी तस्वीर गाजियाबाद से हैं। जहां आप देख सकते हैं स्रधारों की फिर देखने को मिल रही है। और तीसरी तस्वीर औरया हम से हैं। बतादें के पूरे देश में नवरात्री को लेकर भक्तों में उत्षाह देखने को मिल रहा है। आज से चैत्र नवरात्री शुरू हुई है। जो 30 मार्च तक चलेगी पतादेशी को लेकर आज नवरात्र के पहले दिन मंदिरों में भक्तों का तांता लगा रहा है। ही तीन तस्वीरों में आफसावतोर पर देख सकते हैं भारी संख्या में स्रधालू की दर्बार पर पहुँचेएं आपे यह आप लखनव से भी तस्वीर ही देख सकते हैं। और दूसरी तस्वीर कानपुर से हैं, पहरी तस्वीर आपको लगनों से बता देएं कि यहां देखें, भक्त भारी संख्या में पहुंचे कोई, माता को बेहाद ही खुबसूरत अंताज में समझाया गया है, उनका सिंगार किया गया है, वहें दूसरी तस्वीर कानपुर से ह यहां भारी सख्या में मंदिर परसं में लोग नजर आ रहे हैं, कतारों में खड़े हैं, पता देश सुवा से ही मंदिरों में भक्तों की फिर देखने को मिल रही हैं। इन दो धन के अगे सार नवरात्री बेहधी खास मान चाती हैं। नवरात्री लोगोंका मान ना है कि नवरात्री के दिर मादूर्गा धर्ति पराती है। परकार नवरात्री में मादूर्गा का अपने भक्तों पर खास आसिरवात होता है। हास्क्रिपा देखने को मिलती है सिकोलेकर भक्त आज बड़ी स्रधा भाव के साथ माता की पूचा अर्चना करते हैं। पुरोदेश में नवरात्री कोलेकर भक्तों में विशेश। दिख रहा है बता दें कि नौ दिनों तक चलने वाले नवरात्रों में मादुरुगा के नौ रूपों की पूजा की जाती हैं। बता दें कि ऐसे में कई नेताओं ने ट्वीट कर नवरात्री की बधाई दी हैं। हम कामने करने आएं कि हमारा राश्त मारा देश हमारा प्रेश का लोग कल्याण ओ सक्ति प्रजान करें। सब्सक्राइब निरोगी रहें सक्तिसाली रहें और लोग लोगों के जीवन में लोग इत्की भावना पेदा हो सबीका कल्याणों सक्ति पिणानों खुचाली आए संपंता है सबीका स्वास्थ अच्छा रहें यह मां के चड़ों में परशागने आए सब्सक्राइब निरोगी रहें शुब कामनाय सब पर मा की अनुकंपा बनी रहे। कॉंग्रेस नेत्री प्रियंका गांधी वाग्डरा ने ट्वीट कर सभी देश वासियों को शक्ति स्वरुपा मादुर्गा की अराधना के पावन पर्व पर चैत्र नवरात्री की हार्दिक शुब कामनाय दी। आप देख सकते हैं योगी आदितनात ने नवरात्र के अवसर पर ट्वीट किया है वहीं प्रियंका गांधी वाग्डरा ने भी ट्वीट किया है सभी देश वासियों को सक्ति सरूपा मादूर्गा क्याराधना के पावन पर्व की हार्दिक शुब कामनाय बताने मंदिरों में भक्तों की कतार लगी हुई है नवरात्र के पावन अवसर पर भाड़ी फीर देखने को मिल रही है वहीं कई राजनितिक दल ने ट्वीट कर नवरात्र की अवसर पर शुब कामनाय दी हैं पता दे चैरत्र नवरात्र का आज से शुबारब हो गया है जो 30 मार्च तक चलेगा और बड़े थूंधाम के साथ शहर के मंदिरों में नवरात्री मनाय जा रही है के आदूगा के दरसन के लिए मंदिर में भत पहुंचे हुए है लगनओ से आप तस्विरों में दिंख सकते हैं स्टीर वाह, आपकार देफिता करता हम एक चार भाता है, आपकार थालाओ राओर राओर सिय लगषाय जएा हम करता है, नहीं करता हम आपकार करता हम आपकार हम आपकार हम लगषा ह Mississippi कहें हिपाद। पूरे नौ दिन विशेस महत्व होता है सबी घरों में लोग मादुर्गा की स्थापना करते हैं पूरे नौ दिन विशेस पूज अर्चना करते हैं इसके साथ याज हिंदू नवर्ट्स का भी प्रारंब हो गया है बतादे प्रती पदा इस्थिती को गुड़ी पुड़वा के रूप में मनाया जाता है वहीं इस्तिवारों को लेकर कॉंग्रिस नेता राहूल गांदी ने ट्वेट किया है पतादें कि पूरे देश में नवरात्री का पर वो बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है राष्टी राजधानी दिली में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी का बिवादित पोष्टर लगाये जाने को लेकर बिवाद खड़ा हो गया है दिली पुलिस ने कई पोष्टर जप्त किये हैं और इस मामले में ताबर तोड एक्शन लेना शुरू कर दिया है इन बिवादित पोष्टरों को दिली में चिपकाने को लेकर आम आदमी पार्टी का नाम भी सामने आ रहा है पुलिस ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के बिवादित पोष्टर साज़निक संपत्यों पर लगाने को लेकर बिविन थानों में डिफेंसमेंट एक्ट में एफायार दर्च की है वहीं आम आदमी पोष्टर विवाद पर ट्वीट करके कह रही है कि इसमें गलत ही क्या है ट्वीट में लिखा है मोधी सरकार की तानशाही चरम पर है इस पोश्टर में ऐसा क्या अपत्ती जनक है जो इसे लगाने पर मोदी जी ने 100 पर FIR कर दिये। पिया मोदी आपको शायद पता नहीं पर भारत एक लोगतांत्रिक देश है। इस एक पोश्टर से इतना डर क्यों? वहीं पोश्टर लगाने वाले प्रिंटिंग प्रेस का पोश्टर पर कोई ब्योरा तक नहीं है। प्रिंटिंग प्रेस अधिनियम और संपत्ती वीरूपड अधिनियम के तहट दर्ज हुए हैं सभी मुकद में। इस खवर परथिक ज़ानकारी के साथ हमारी समवाद दाता सूहानी हमसे जुड़ेंगी। सूहानी दिल्ली में प्यम मोधी के बिवादित पोश्टर लगे हैं क्या कुछ यह पूरा मामला है? अज अधिर पोस्टर लगाएगे हां दिल्ी के हर अलगरी इलाकों में एक स्टी। जो आपको बता दे कि दिल्वी पुलिसरे को जेकते हुए एक्तिम मोड में आगी है और वह हर जगा सी पोस्टर हटाने की कोसिज कर रही है वही आपको बता दे कि तमाम इस अप्रीजें के थाजिन पर आगी है यहां पे ना कोई सब्दा का नाम ना कोई प्रेस के नाम दिया आपको बता दे कि अब तक क्या कुछ करणवाई की गई है इस पूरे मामले पर पुलिस दुआरा इसमें जो बिल्ली पुलिसरे कापी एक्तिम मोड में जबते हुए उन्होंने देखा है कि दिल्ली का लग अला की इलाकों में जु पोस्टर लगाया गया हुए उस पर लोह प्रिंटिम प्रिंटिम प्रेट के मालिक भी इसमें आपको बता दे कि इसमें जो देखा गया है जब इंठापाई के बाद राक्षी में जब देखा गया कि जो यह वैं निकला जो पुसर सहीद जो बैं का वो आम अधी पार्टी के चर्याने से लिए करके हुए दिखा है इस तरह के पोश्टर लगाना कितना उचित है यह जğुत्र लगात जांए उठी प्रोश्टर लगाना उरी प्रोशा सुपादा दो अपने ठी की चाहिं ऑनाव मुचू प्रींकल ब्रैस remain a weeks कुछ दिन पहले कॉंग्रेस के पवन खेड़ा ने भी विवादीद बयान दिया था तब भी हुआ था कि यह जो पूरा विवाद आजितिक गलियारों में चल रही है कि आम अभी पार्टी को बयाने दे रहा है कि अगर देखा जाए पोश्टर में किसी भी प्रिंटिंग प्रेस का नाम नहीं है तो इस तरह नाम ना होना सिधा सिधा आप सरकार को घिरता हुआ नजर आ रहा है जो गई है तो कहने की प्रेस हो जाएगी और यह बात सामने आजाएगी तो इसलिए उन्होंने साफ्टॉप से च्वित बीचिया और बताने जिली को सब देखें लिए आगे कि आसे दिली प्रिस क्या इसने करवाई चरती है और क्या उस प्रिंटिंग प्रेस का नाम सामने अगना मुगा कि तु एक तु अभी थुक्रतों मुझा जा रहा है तो इसी तमाम मुझा से ख्यां पर सी जो इसलिए ने फ्रेस कर दिली तो जी अबता उटने का फुरा कि आनमान लगा नागास कि यह जा जा रहा है तो इसी तो इसी तो मुझा सुहानी जिस तरह से पोश्टर में शब्द लिखे हैं मोदी हटाओ देश बचाओ तो क्या इससे आम आदमी पार्टी को कुछ फर्क पड़ेगा फाइदा मिलेगा मैं अपको बता दे कि अगर बातों से खुछ फर्टा राजिक गलियारों में तो कहा जाता है लेकिन अपको बता जो अपने बीफक्स के इलाव सुखना कुछ देना उसके बिरोध बोलना तो तो तमाम पाटी को आपनी एक स्लोगन देती राती हैं और भी मोदी हटाओ देश क्क विर अपड़ी आपने पाधाओ ना चाहती एक जो भी सरकार तो जो एक अधीर भी ना चाहती है दिलिवाकियों को इस लोगंते है अंधीरव मोडी और तेह आप मेटप आ हो देश बचाओ गानीकिनि पूरा अधीर दिखाना चाहती है दुनिया को दिखाना चाहती है वह सब्सक्राइब करते हैं तो क्या वो इसको लोगतंत्र से जोड़ कर देख रहे हैं सब्सक्राइब कर देख रहे हैं तो क्या वाला नहीं है क्या इस स्लोगन में लिखा है सब्सक्राइब कर देख रहे हैं उस लिखान वाला के सब्सक्राइब कर दो नहीं है जी धन्यवा सुहानी तमाम जानकारियों के लिए आपको बता दें दिल्ली में पियम मोधी के बिवादित पोश्टर लगाए गए हैं वहीं पुलिस का लगातार सर्च ऑप्रेशन जारी है इसमें दरजनों एफाई आर की गई हैं पुलिस ने इसमें बड़ा एक्शन किया है और 6 लोगों को गिरफतार भी किया है बता दें पोश्टर बिवाद पर ट्वीट कर लगातार बता दें पुलिस लगातार इस पे कारवाई भी कर रही है दिल्ली में बिवादित पोश्टर लगाए गए हैं पियम मोधी को ले कर जिसमें लगातार एक्शन भी किया जा रहा अभीतर दर्जनों के उपर FIR दर्ज की गई है और 6 लोगों को गिरफतार किया गया है वहीं इस पूरे मामले पर आम आदमी पार्टी का नाम भी सामने आ रहा है पुलिस ने प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बिवादित पोश्टर सार्जुनिक संपत्यों पर लगाने को लेकर बिभी नथानों में डिफेंसमेंट एक्ट में FIR दर्ज की है वहीं आम आदमी पोश्टर बिवाद पर ट्वीट करके कह रही है कि इसमें गलत ही क्या है ट्वीट में लिखा है कि मोदी सरकार की ताना शाही चरम पर है अभी के लिए इतना ही देजुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं प्राइम टीवी के साथ नमस्कार झाल